Hello friend, इस video me ham आप सबको बताएंगे कि बोनस kaise MS Excel sheet में निकाला जाता है। देखिए हमने डेट लिख लिया, फिर employee ID, employee name, salary, bonus. Bonus है जो हमें बोनस ही निकालना है, किसका, एम्प्लॉय का। देखिए डेट में आप डेट में कुछ भी मान लीजिए, हम तो ऐसे ही मान के लिख रहे हैं जो भी हो डेट, ये आपको बताने के लिए हमने डेट ले लिया। अब ये जो है एम्प्लॉय आईडी है, जैसे बड़े बड़े कंपनी होती है तो हर कम जो उन लोगों का एम्प्लॉय होता है, एम्प्लॉय के हर एम्प्लॉय की अलग अलग आईडी होती है। अब देखिए मैंने एम्प्लॉय का नाम भी ले लिया। अब सैलरी, सैलरी आप कुछ भी लेते, लेकिन एक चीज़ में छूट गया है पोस्ट। जैसे कि आपको पता कैसे चलेगा कि मैनेजर है, क्लर्क है, सिक्योरिटी है, क्या है, तो ये देखिए छूट गया। अब हम लिखेंगे पोस्ट। पोस्ट जब लिख लेंगे उसके बाद हम सैलरी डालेंगे। देखिए पोस्ट हमने लिख लिया। अब इसके बाद हमें लिखना है मैनेजर हो या क्लर्क हो या सिक्योरिटी हो, जो भी हो लिख लेंगे। देखिए हमने पूरा लिख लिया, manager, peon, security, clerk, accountant, ये सब। अब हम इनका सैलरी लिख लिए। देखिए हम लोग सैलरी बना लिए। अब इसके बाद आपको बोनस निकालना है, तो बोनस निकालने के लिए एक फार्मूला है, जो कि आपको इस फार्मूला को एकदम बारीकी से देखना है बस, और कोई बड़ा फार्मूला भी नहीं है। लेकिन इसके पहले आपको क्या करना है, जो आपने सीट बनाया है इसको बॉर्डर दे देना है, अच्छा सा हेडर पे इसके कलर कर देना है, बोल्ड कर देना है इसके हेडर को। देखिए हम बोल्ड करने जा रहे हैं, बोल्ड, फिर उसके हेडर के बैकग्राउंड में कोई कलर दे देना है। देखिए हमने दे दिया इस तरह का। ये सब तो आप जानते ही होंगे, ये सब बेसिक नॉलेज है। हमारा मेन मकसद है आप लोगों को फार्मूला बताना, बोनस में कैसे आप लोग बोनस निकाल लेंगे। आप इसे बोल्ड करते कर भी लिए हैं, सेंटर में कर लिए, ये तो सारा बेसिक सेटिंग है जो आप लोग पहले से जानते हैं। नहीं जानते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम इसका एक और वीडियो बना देंगे।
अब देखिए हम जा रहे हैं बोनस का फार्मूला यूज़ करने, इक्वल, इसके बाद आपको लिखना है इफ़, फिर ब्रैकेट ओपन, फिर आपको सैलरी वाले सेल में क्लिक कर देना है। देखिए मैंने क्लिक किया, greater than, greater than or equal, यानी कि ग्रेटर देन का मतलब ये हुआ कि देखिए हमने लिखा क्या पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार हो या पैंतीस हज़ार से ऊपर हो, इक्वल के मतलब क्या हुआ पैंतीस हज़ार, और ग्रेटर देन का मतलब पैंतीस हज़ार से ऊपर हो, तो कामा, फिर उसके बाद double inverted comma open yes, फिर डबल इन्वर्टेड कामा क्लोज, फिर यस, फिर डबल इन्वर्टेड कामा ओपन नो, फिर डबल इन्वर्टेड कामा, फिर इसके बाद आप इंटर प्रेस कर देंगे। देखिए हमने इंटर प्रेस किया, इसको सैलरी मिलेगी क्योंकि इसकी जो इसको बोनस मिलेगा, सॉरी हम भूल गए, इसको बोनस मिलेगा क्योंकि इसकी सैलरी जो है पैंतीस हज़ार यानी थर्टी फाइव थाउजेंड से ऊपर है, तो इसको सैलरी मिलेगा। यहाँ पे आप देख लीजिएगा जिनका जिनका पैंतीस हज़ार से ऊपर आएगा उनको सैलरी मिलेगा। अब हम दूसरा फार्मूला जो बताने जा रहे हैं, देखिए मैंने इसे कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर लिया। अब मैं ये चाहता हूँ कि वो एक पोस्ट पे हो, जैसे कि या मैनेजर हो या पीएन हो या सिक्योरिटी हो, और उसकी सैलरी भी इतनी हो, उसी को सिर्फ बोनस मिलेगा। तो उसके लिए एक फार्मूला है, देखिए हम जाने बताने। जैसे कि मैंने मान लिया मैनेजर है और मैनेजर की सैलरी पचास हज़ार हो या पचास हज़ार से ऊपर हो, सिर्फ उसी भर को बोनस हमें देना है। तो इसके लिए एक फार्मूला है, पहले सब आप सेटिंग कर लीजिए। देखिए हमने बोनस लिखा है, ये सब बेसिक सेटिंग है जो आप लोग जानते हैं। पेंटर पे क्लिक करके वहाँ पे ला के आप क्लिक कर देंगे, बोनस के ऊपर हो जाएगा पूरा कलर बोल्ड। अब देखिए हम जा रहे हैं फार्मूला लगाने, फार्मूला बताने जा रहे हैं इक्वल, क्या लगेगा इसमें फार्मूला, इसमें रहेगा equal if bracket open and फिर ब्रैकेट ओपन, फिर आपको पोस्ट वाले सेल पे क्लिक करना। देखिए ना पोस्ट वाले सेल के नीचे क्लिक कर लिया, उसका इक्वल मैनेजर, मैं चाहता हूँ मैनेजर को बोनस मिले, मैनेजर को बोनस मिले, यहाँ पे छूट गया डबल इंटोड कामा, मैनेजर के पहले यानी कि हमके पहले डबल इंटोड कामा और आर लास्ट में, उसके बाद क्लोज डबल इंटोड कामा से करेंगे। फिर उसके बाद आप देंगे कामा, कामा देने के बाद आपको सैलरी वाले सेल पे क्लिक करना होगा। सैलरी की इस हमने ओ टू लगा दिया। फिर इसमें क्या चाहते हैं हम, इज़ ग्रेटर देन, यानी कि उसकी सैलरी जो हो वो greater than or equal, greater इतना से ज़्यादा हो या इतना के बराबर हो।
देखिए हमने यहाँ पे लिख लिया है पचास हज़ार हो या पचास हज़ार से ऊपर हो, उसके लिए yes double dot comma open yes, फिर कामा फिर नो, फिर इंटर आप प्रेस कर देंगे। देखिए हमने इंटर प्रेस किया लेकिन आया नहीं, लगता है कुछ गलती हुई है हमसे। <coughs> अब हम देख ले रहे हैं कहाँ हमसे गलती हुई है। हमें पता चल गया है लग, कहाँ गलती हुई है। अब देखिए यहाँ पे हमने जो है पचास हज़ार के यहाँ हम कामा के पहले ब्रैकेट क्लोज नहीं किए हैं, इसलिए हमारा जो फार्मूला है उठा नहीं रहा है, सपोर्ट नहीं कर रहा है। अब देखिए वहाँ जब ब्रैकेट लगा देंगे, इंटर प्रेस कर देंगे तो हमारा आ जाएगा। देखिए आगे आप इसे नीचे की नीचे की तरफ ड्रैग कर दीजिए, सबका पता चले। देखिए मैनेजर जितने लोग हैं उनको बोनस मिलेगा और पचास हज़ार पचास हज़ार से सैलरी ऊपर हो, पचास हज़ार से सैलरी ऊपर हो और मैनेजर हो, सिर्फ उसी को सैलरी मिलेगा।